आई होप आप सब ठीक होंगे। और आज हम रीयूज़ करेंगे इस रुमाल का। तो रुमाल का अगर आप कपड़े से बनाना चाहते हो तो नाप है 9.5 बाय 9.5 इंचेस। अब कोई भी बेकार सी शॉपिंग बैग या ले सकते हैं जो आपको यूज़फुल नहीं है उसे ले लीजिए, कट कर लीजिए रुमाल के नाप से ही और इसे स्टिच करके जोड़ लीजिए। देखिए अगर आपको थिक बनाना है तो मैंने यहाँ पे जैसे डबल लिया है वैसे आप भी डबल ले लीजिए। अब देखिए स्टिच करके अटैच करके आपको क्या करना है, एक्स्ट्रा जो है वो कट कर लीजिएगा। और फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी उपयोगी लगा है, अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। अब हमने जिप ले ली है, इसे उल्टी रखी है और स्टिच की है। लाइक ज़रूर कीजिएगा, आप भूल जाते हो इसीलिए मैं याद करा रही हूँ। आपको वीडियो अच्छा लगता है, आपको लाइक करना भी होता है लेकिन भूल जाते हो। तो यहाँ पे दूसरी साइड हम जिप को ऐसे अटैच कर लेंगे। फिर ना इसे खोल दीजिए, रनर आप बाद में भी डाल सकते हैं और प्रेस स्टिच कर लीजिए। पूरा रनर निकाल देंगे तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। इजीली अगर आपको करना है ऐसे भी इजीली होगा, लेकिन अगर इजीली करना है तो आप पूरा रनर भी निकाल सकते हो। अब ऐसे हम दूसरी साइड भी प्रेस स्टिच कर लेंगे। देखिए ऐसे घुमाना है और हमें रिटर्न होना है, मतलब प्रेस स्टिच करते हुए। तो आपको जो भी इजी तरीका लगे वो यूज़ कर लीजिएगा। और यहाँ पे आपके पास कोई भी वेस्ट कपड़ा भी यूज़ कर सकती हैं या फिर रुमाल भी यूज़ कर सकती हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए ऐसे दबाइए, आप देख लीजिए। फिर यहाँ पे स्टिच कर लीजिएगा और जो एक्स्ट्रा है वो कट कर लीजिएगा। और ये देखिए, ये मैंने रेडीमेड डोरी ले ली है थर्टीन इंचेस की। आप कपड़े का बना सकती हैं अगर आपको कपड़े का बनाना है और मेहनत कम करनी है तो ऐसी डोरी भी अटैच कर सकती हैं। ठीक है, तो ये डोरी को हम यहाँ पे जिप के पास ही रख देंगे और स्टिच कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पे हम नॉट भी बांध देंगे एक और स्टिच करते जाएंगे। और फिर आपको यहाँ से ओपन करना है, इसे सीधा कर लीजिए। तो कितनी प्यारा सा ये पाउच हमारा बनकर रेडी हो गया है। और ऐसे रेडीमेड आप लेने जाओगे तो बहुत महंगे होंगे और आप इसमें देखिए बहुत यूज़फुल है, बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर आप रख सकते हो, ऐसे बहुत ही काम का है।
देखिए, आप ट्रैवलिंग कर रहे हो तो इतना छोटा सा पाउच आपके लिए ज़रूरी है, सबके लिए ज़रूरी है, तो आप खुद से बना सकते हो। और आपको कैसा लगा ज़रूर से बताइएगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो मिलते हैं ऐसे आइडिया के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत, वंदे मातरम।